अगले दिन birbal अकबर के अगले सवाल का जवाब देने के लिए अकबर के महल पहुँचे। आइए देखते हैं कि अगली पहेली क्या है। पहेली दो, कागज़ को मोड़कर कोण बनाना। अकबर ने कहा कि कल आपने कागज़ से भिन्न भिन्न रेखाओं के समूह बनाए। आज मेरी पहेली कोणों से जुड़ी हुई है। अगर मैं आपको एक कोण दूँ और आपको एक समद्विभाजक बनाने के लिए कहूँ तो आप इस कागज़ के माध्यम से दिए गए कोण का समद्विभाजक कैसे बनाएँगे? अकबर ने पूछा। birbal ने मुस्कुराकर कहा कि यह तो बहुत आसान है महाराज। birbal ने कागज़ का एक टुकड़ा लिया और अकबर को ए ओ बी कोण इस प्रकार दिखाया। फिर birbal ने कागज़ को इस तरह मोड़ा और उसमें सिलवट बनाई कि दिए गए कोण ए ओ बी की भुजा ए ओ और बी ओ एक दूसरे के साथ इस तरह मेल खा जाएँ। अकबर ने birbal से पूछा, ऐसा क्यों ज़रूरी है कि कागज़ को मोड़कर बनाई हुई सिलवट कोण के शीर्ष से ही गुजरे? आप कैसे कह सकते हैं कि कोण समद्विभाजक है? birbal ने समझाया, मान लीजिए कि मैं कागज़ के इस टुकड़े के एक हिस्से को किसी भी बिंदु O पर मोड़ता हूँ और फिर कागज़ को इस तरह से मोड़ता हूँ कि दिए गए कोण AOB की भुजा OA और OB इस तरह से एक दूसरे के साथ मेल खाते हैं। फिर अगर कागज़ को खोलकर बनाई हुई सिलवट को गहरा कर दूँ और इस सिलवट पर इस तरह एक बिंदु D बनाऊँ, तो आप देख सकते हैं कि कोण AOD कोण BOD की रेखा OD पर प्रतिबिंबित होता है और इसलिए दोनों कोण सर्वांगसम हैं और OD कोण AOB का समद्विभाजक है, क्योंकि यह कोण को दो बराबर भागों में बांटता है।
लेकिन इस कागज़ के माध्यम से आप सीधा कोण कैसे बनाएँगे? अकबर ने पूछा। यह भी आसान है महाराज। जैसा कि मैंने पिछली पहेलियों में किया था, हम कागज़ से लंबवत रेखाओं का निर्माण करके समकोण बना सकते हैं। जब दो किरणें एक दूसरे को परस्पर काटती हैं और 90 डिग्री का कोण बनाती हैं या प्रतिच्छेदन पर एक दूसरे के लंबवत होती हैं तो वे एक समकोण बनाती हैं। कल मैंने कागज़ को इस तरह मोड़ा कि दी गई रेखा ए बी का एक खंड स्वयं पर इस तरह मुड़ता है कि सिलवट दिए गए बिंदु P से होकर गुजरे। यह वही बिंदु है जो रेखा ए बी की किरणें समकोण बनाने के लिए प्रतिच्छेद करती हैं। समकोण बनाना आसान लगता है। आप किसी दिए गए बिंदु में लंब कोण कैसे बनाएँगे? अकबर ने पूछा। मैं आपको दिखाता हूँ, birbal ने कहा। मान लीजिए ए बी और सी डी दो रेखाएँ हैं जो ओ पर एक दूसरे को परस्पर काटती हैं। बी ओ को सी ओ पर और डी ओ को ए ओ पर रखते हुए कागज़ को शीर्ष ओ से मोड़ें और फिर उस पर सिलवट डालें। यदि हम कागज़ को खोलते हैं और सिलवट को इस तरह से गहरा करते हैं और इस तरह सिलवट पर दो बिंदु ई एफ़ अंकित करते हैं तो हम देखेंगे कि अब हमारे पास कोण ए ओ ई और कोण बी ओ एफ़ हैं, जो कि एक दूसरे को परस्पर काटने वाली दो रेखाओं से बने हैं। और उसी तरह कोण सी ओ ई और कोण डी ओ एफ़ भी एक दूसरे को परस्पर काटने वाली रेखाओं से बनते हैं। चूँकि ये प्रतिच्छेदन रेखाओं द्वारा निर्मित शीर्षाभिमुख कोण का एक युग्म है, इसलिए वे लंब कोण बनाते हैं और लंब कोण हमेशा अपनी विशेषता के कारण सर्वांगसम होते हैं। आप कैसे कह सकते हैं कि लंब कोण सर्वांगसम होते हैं? अकबर ने पूछा। मैं उपरोक्त उदाहरण के साथ जारी रखता हूँ महाराज। अगर मैं इस तरह रेखा ई एफ़ के साथ कागज़ को उल्टा मोड़ते हुए रेखा ई एफ़ पर एक सिलवट बनाता हूँ तो आप देखेंगे कि कोण ए ओ डी और कोण सी ओ बी एक दूसरे के साथ बिल्कुल मेल खाते हैं।
और जैसा कि हम जानते हैं, दो कोण जो एक दूसरे से बिल्कुल मेल खाते हैं, सर्वांग सम होते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि दो लंब कोण AOD और COB सर्वांग सम होते हैं। यह दिलचस्प है। मेरे प्रश्न का आपने जो उत्तर दिया, उसने मुझे चकित कर दिया। आप कल वापस आइए और मैं आपको अपनी तीसरी पहेली पूछूँगा। लेकिन इस बार आपके लिए इतना आसान नहीं होगा। यह जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए कि अकबर ने birbal से अगली पहेली कौन सी पूछी।